Hi everyone, आज चलिए हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चन को देखते हैं जो आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और हम लोग चलिए आज देखते हैं पुरस्कारों को, सम्मानों और पुरस्कारों को। तो आज का इस सेशन को शुरू करें उससे पहले चलिए आज के मोटिवेशन कोट को देखते हैं। तो देखिए मोटिवेशन कोट क्या कहता है कि जितना बड़ा सपना होगा उतनी बड़ी तकलीफें होगी, और जितनी बड़ी तकलीफें होगी उतनी बड़ी कामयाबी होगी। तो देखिए अगर सपना बड़ा है तो तकलीफ भी बड़ा बड़ा ही आएगा और उन तकलीफ के बाद कामयाबी भी बड़ा ही मिलेगा। तो इसी मोटिवेशन कोट के साथ चलिए हम लोग आज के सेशन को शुरू करते हैं। तो देखिए आज का जो सेशन है यह वन लाइनर फॉर्म में है और इसके बाद एमसीक्यू फॉर्म में मिलेगा। तो देखिए सबसे पहला जो वन लाइनर है क्या कहा जा रहा है कि भारत सरकार द्वारा दी जाने वाली सर्वश्रेष्ठ सम्मान Bharat Ratna है। तो भारत सरकार के द्वारा दिया जाने वाला सबसे बड़ा सम्मान क्या है, सर्वश्रेष्ठ सम्मान क्या है? Bharat Ratna. और Bharat Ratna का शुरुआत कब हुआ है? उन्नीस सौ चौवन, नाइनटीन फिफ्टी फोर में हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रीय पुरस्कारों की शुरुआत उन्नीस सौ चौवन से हुई है। जरा गौर फरमाइएगा, जैसे कि राष्ट्रीय पुरस्कार तो इसका जो शुरुआत कब हुआ है? उन्नीस सौ चौवन में। जैसे कि आपका हुआ Bharat Ratna, पद्मश्री, पद्म भूषण, तो ये सब का कब से शुरुआत हुआ? उन्नीस सौ चौवन से। अगला देखते हैं, देखिए Bharat Ratna से सम्मानित प्रथम भारतीय, तो Bharat Ratna से, से सम्मानित प्रथम भारतीय कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। अगला देखिए, Bharat Ratna से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला, Bharat Ratna प्राप्त करने वाली प्रथम महिला कौन थी? इंदिरा गांधी थी। और कब मिला था? 1971 में मिला था। अगला देखिए, मरणोपरांत Bharat Ratna से सम्मानित प्रथम व्यक्ति लाल बहादुर शास्त्री थे। मरणोपरांत मतलब मरने के बाद, मरने के बाद Bharat Ratna पाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? लाल बहादुर शास्त्री। और इनको कब मिला था? 1966 में मिला था मरने के बाद। अगला देखिए, Bharat Ratna प्राप्तकर्ता प्रथम विदेशी, जो Bharat Ratna है प्राप्त करने वाले प्रथम विदेशी कौन था? तो प्रथम विदेशी हम लोग का देखिए खाल खान अब्दुल गफ्फर खान, खान अब्दुल गफ्फर खान। और ये कहाँ के? पाकिस्तान के। और कब मिला था? 1987 में मिला था। अगला देखते हैं, देखिए मदर टेरेसा को 1980 में Bharat Ratna दिया गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया है कि मदर टेरेसा को Bharat Ratna किस वर्ष दिया गया था? तो 1980 में दिया गया था। नेक्स्ट देखते हैं, चलिए तो देखिए बुकर पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला, तो बुकर पुरस्कार है इसको जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? अरुंधति रॉय। कब कौन थी? अरुंधति रॉय। और इसका शुरुआत कब हुआ है बुकर पुरस्कार का? तो बुकर पुरस्कार का शुरुआत हुआ है 1969 में। कब? 1969 में। अगला देखते हैं, चलिए बुकर पुरस्कार साहित्य लेखन से संबंधित है। कई एक बार पूछा गया है कि बुकर सम्मान, बुकर पुरस्कार किससे संबंधित है? तो साहित्य लेखन से संबंधित है। किससे संबंधित है? साहित्य लेखन से संबंधित है। चलिए अगला देखते हैं, तो देखिए मैग्सेसे पुरस्कार फिलीपींस के राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे के नाम पर दिया जाता है। देखिए जरा गौर फरमाइएगा, जो जो मैग्सेसे अवार्ड है ये किसके नाम पर दिया जाता है? तो फिलीपींस के राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे के नाम पर दिया जाता है। और कब से दिया जा रहा है? 1958 से दिया जा रहा है। अगला देखिए, मैग्सेसे पुरस्कार एशिया का नोबेल कहलाता है। जो मैग्सेसे पुरस्कार है इसको हम लोग एशिया का नोबेल पुरस्कार कहते हैं। अगला देखिए, रमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति, जो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है तो इससे सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन थे? आचार्य विनोबा भावे। और कब इनको मिला था? 1958 में मिला था। अगला देखते हैं, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला, तो भारत, भारतीय, तो भारत में प्रथम महिला कौन थी जिनको कि रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला? तो किरण बेदी। अगला देखते हैं, चलिए देखिए भारत का सर्वोच्च वैज्ञानिक पुरस्कार कौन सा है? तो इसमें आएगा देखिए भटनागर। जो भटनागर है तो विज्ञान के क्षेत्र वैज्ञानिकों को दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है भटनागर पुरस्कार। अगला देखते चलिए बोरलोक पुरस्कार। तो बोरलोक पुरस्कार की शुरुआत कब हुई, जरा गौर फरमाइएगा। जो बोरलोक पुरस्कार है इसकी शुरुआत आपका 1973 से हुआ है। अगला देखते देखिए बोरलोक पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला, तो बोरलोक पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला कौन थी? डॉक्टर अमृता पटेल। कौन थी? डॉक्टर अमृता पटेल। अगला देखिए संगीत के क्षेत्र में सर्वोच्च पुरस्कार, तो देखिए संगीत के क्षेत्र का सर्वोच्च पुरस्कार क्या होता है? तो पुरस्कार ग्रैमी। जो ग्रैमी अवार्ड है ये संगीत के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा अवार्ड है। चलिए अगला देखते हैं। तो देखिए अगला देखिए ग्रैमी पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय, तो ग्रैमी पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? पंडित रविशंकर थे। कौन थे? पंडित रविशंकर। और ग्रैमी पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? तो 1958 में ग्रैमी पुरस्कार की शुरुआत हुई है। अगला देखिए ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत, जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है तो ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत कब हुई है? 1965 में। और देखिए इसकी स्थापना किसके किसके नाम पर हुई है? तो शांति प्रसाद जैन ने की है। जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है तो इसकी स्थापना करने वाले कौन है? शांति प्रसाद जैन थे। और किस वर्ष किया गया है? 1965 में। चलिए अगला समझते हैं। देखिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति, तो जरा गौर फरमाइएगा, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो जी शंकर कुरूप थे। कौन थे? जी शंकर कुरूप। और इनको कब सम्मान किया गया, सम्मानित किया गया था? तो 1965 में, मतलब पहला बार, जिस बार शुरुआत हुआ उसी वर्ष।
अगला देखते हैं चलिए, तो देखिए भारत में ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला आशापूर्णा देवी, जो भारतीय है, प्रथम भारतीय जिनको कि ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, तो वह कौन थी? आशापूर्णा देवी थी। और कब मिला था? 1976 में मिला था। अगला देखते हैं चलिए, हिंदी का पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार सुमित्रा नंदन पंत को दिया गया था, जरा गौर फरमाइएगा। और किस किसके लिए? तो जो चिदम्बरम था उसके लिए दिया गया था। और दिया किसको गया था? सुमित्रा नंदन पंत को, प्रथम हिंदी का, हिंदी का प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार। चलिए अगला देखते हैं, यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार उन्नीस उन्नीस सौ बावन से दिया जाता है। जरा गौर फरमाइएगा कि जो कलिंग पुरस्कार है, ये कलिंग पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? तो यूनेस्को के द्वारा दिया जाता है। और कब से दिया जा रहा है? 1952 से। और जरा गौर फरमाइएगा, और इसके जो संस्थापक है बीजू पटनायक, तो जरा गौर फरमाइए बीजू पटनायक के नाम पर यह दिया जाता है। अगला देखते हैं चलिए, मिस यूनिवर्स, जो मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता है, तो मिस यूनिवर्स की प्रतियोगिता कब से हो रही है? तो देखिए मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता की प्रारंभ आपका 1952 से हो रहा है। और अगर बात करते हैं मिस वर्ल्ड का, तो मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता जो होता है तो इसका शुरुआत कब हुआ है? 1951 में हुआ है। देखिए अगर यूनिवर्स कहता तो यूनिवर्स हो रहा है आपका 1952 में, और अगर मिस वर्ल्ड का बात करते हैं तो मिस वर्ल्ड कब से शुरुआत हुआ है? 1951 से। चलिए अगला देखते हैं, तो देखिए अगला क्या कहा जा रहा है, मिस वर्ल्ड तथा मिस यूनिवर्स खिताब पाने वाली प्रथम भारतीय महिला। तो जरा गौर फरमाइए, क्रमशः है, यानी मिस वर्ल्ड, तो मिस वर्ल्ड पाने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो मिस वर्ल्ड पाने वाली जो प्रथम महिला थी वो हम लोगों की थी, देखिए रीता फरिया, है ना, कौन थी? रीता फरिया। और बात करते हैं मिस यूनिवर्स, तो मिस यूनिवर्स का खिताब पाने वाली प्रथम महिला कौन थी आपका? सुष्मिता सेन। जरा गौर फरमाइएगा, मैं इसको क्लियर कर दे रहा हूं, मैं इसे थोड़ा सा और क्लियर कर दे रहा हूं ताकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको जान के रखिए, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए किस प्रकार से याद रखना है, याद इस प्रकार से रखना है। अगर बात हो रहा है आपका मिस वर्ल्ड का, तो मिस वर्ल्ड पाने वाली प्रथम कोई महिला कौन थी? तो मिस वर्ल्ड पाने वाली प्रथम महिला आपकी थी रीता फरिया। कौन थी? रीता फरिया थी। और अगर यहीं पर बात करते हैं आपका मिस यूनिवर्स का, किसका? मिस यूनिवर्स का, तो मिस यूनिवर्स पाने वाली प्रथम महिला कौन थी? सुष्मिता सेन थी, सुष्मिता सेन। चलिए देखिए आज का बस इतना ही है। आज हम लोग जिसको देखें पुरस्कारों को, तो इसको हम और दो को सेशन लेंगे। आ, कल परसों में आप लोगों को और दो सेशन मिलेगा। और जितना भी पुरस्कार से संबंधित आता है कि कौन सा पुरस्कार का शुरुआत कब हुआ, इसका संस्थापक कौन है, ऐसा का सवाल आता है तो इन्हीं में से आएगा। मेरे प्यारे साथियों, आप लोग बस विश्वास कीजिए, आप लोग का विश्वास हम लोग कभी तोड़ेंगे नहीं। आप लोगों को जो पढ़ाया जा रहा है उसको अच्छा से पढ़िए, उसी में से क्वेश्चन आएगा। तो मेरे प्यारे साथियों, अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस चैनल को मैक्सिमम अपने सगे संबंधी भाई बंधु मित्र मित्रियों तक जरूर शेयर करें। Thanks for watching. मिलते हैं अगला वीडियो में।